नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. mithun rashi वालों, 2020 अब जाने को है और हर कोई चाहता है फटाफट से निकले तो चैन की सांस लें। बस नवंबर और दिसंबर ये दो महीने बचे हैं, तो ये दो महीने क्या कुछ धमाल मचाने वाले हैं आपके जीवन में, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए मिथुन वालों, इस नवंबर के महीने में खासकर जो महिलाएँ हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा वक्त रहेगा। दूसरी तरफ जो व्यापारी हैं उनके लिए देखिए, कोई भी चीज़, जैसे कि आपका शत्रु यहाँ एक्टिव है, तो ऐसे में आपने क्या कमाया, क्या बेचा, कहाँ से सामान लाते हैं, आपका सीक्रेट क्या है, किसी को भी बताने से बचिए। जो विद्यार्थी हैं, जो तैयारी कर रहे हैं प्रतियोगिता परीक्षा की, उनके लिए आपका मन उदास रह सकता है, यानी कहीं ना कहीं लगेगा जैसे आपका कहीं कुछ खो रहा है या फिर आप चाहकर भी उन चीज़ों को नहीं पा रहे हैं। तो आइए हम जानते हैं विस्तार से तमाम चीज़ों के बारे में। ये तो थी कुछ खास आपके लिए हेडलाइन, लेकिन अगर हम ग्रहों की चाल की बात करें तो मिथुन वालों, वो कौन से बड़े ग्रह हैं जो परिवर्तन करेंगे और आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आएँगे, यही तो हम सबसे पहले जानेंगे। आइए जानते हैं। नवंबर के महीने में शुक्र आपके चौथे भाव में रहेंगे, सूर्य बुध एक साथ आपके पंचम भाव में रहेंगे, केतु देव आपके छठे भाव में रहेंगे, देवगुरु सप्तम भाव में रहेंगे और शनिदेव मकर राशि यानी अष्टम भाव में विराजमान होंगे। मंगल देव आपके दसवें भाव में रहेंगे और ये नवंबर का महीना जो शुरुआत है आपको धर्म कार्य करवाएगा, यानी आपका, आपको मन लगेगा धर्म कार्य करने में। इस समय आप इस नवंबर के महीने में यात्राएँ कम कीजिए या फिर यात्रा मत कीजिए, आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथ ही साथ अगर हम दो लाइन में बात कहें तो देखिए, आप पिता और पुत्र, ये जो रिश्ता है ना, इसको आप जितना ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं उतना ही अच्छा रहेगा, उतने ज़्यादा आप तरक्की करेंगे। और जिद में आकर कुछ भी ऐसा ना करें कि बने बनाए कार्य आपके हाथों से निकल जाए। दूसरी तरफ कोई चीज़ चोरी हो सकती है, गुम हो सकती है, तो इसके लिए भी आपको तैयार रहना होगा। हालांकि जैसे ही सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे, जॉब को लेकर, करियर को लेकर कोई बड़ी गुड न्यूज मिलते नजर आएगी, तब आपको लगेगा आप थोड़े राहत महसूस कर रहे हैं। सूर्यदेव यहाँ राशि परिवर्तन करने के साथ अपने वाहन का सुख मिलता भी नजर आएगा। अगर प्रतियोगिता परीक्षा के आपने एग्जाम वगैरह दिया है, आप रिजल्ट की चाहत में हैं, तो यकीनन रिजल्ट आपके लिए शुभ शकुन लेकर आएगा। वैसे बड़े बुजुर्गों का साथ साया हमेशा आपके साथ है। आप बहुत सारी चीज़ों को आपको बेहतर तरीके से और भी ज़्यादा संभालना होगा। कैसे, आइए जानते हैं। देखिए मिथुन वालों, अगर हम आपके कार्यक्षेत्र की बात करें तो थोड़ी बहुत परेशानियां तो रहेंगी, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा प्रेशर में हैं, काम की अधिकता है और ज़्यादा काम करके आप थोड़े थकान भी महसूस कर सकते हैं। तो इस समय जितना मेहनत करेंगे उसका फल तो आपको मिलेगा ही, लेकिन समय-समय पर थोड़ा सा मैप लीजिए, अपने लिए थोड़ा सा वक्त निकालिए, थोड़े से आप रिलैक्स होइए। जो विद्यार्थी हैं, जो युवा हैं, जॉब की तलाश में हैं, उनके लिए ये जो नवंबर का महीना एक अच्छा मौका लेकर आया है, लेकिन आपको कॉन्फिडेंस भी अंदर से लाना होगा। आत्मविश्वास के साथ अगर आप कोई काम करेंगे तो आपको ज़्यादा सफलता मिलेगा। जो कारोबारी हैं उनके लिए संभल कर चलना होगा। कोई कहीं कोई आपकी जो पर्सनल चीज़ें हैं, जो आपके बहुत ज़्यादा, बस ऐसा समझ लें कि छिपाने योग्य है, लेकिन आपने किसी को बता दिया तो आपके बड़े-बड़े मौके हाथ से निकल सकते हैं। तो ज़रा संभलिए, किसी पर भरोसा मत कीजिए। हालांकि अपने ही कारण आप चीज़ों को उलझाइएगा और खुद से अगर सब कुछ हैंडल करें तो अपने ही बलबूते सब कुछ पा भी सकते हैं। जॉब करते हैं तो आपके जो बॉस हैं, आपके सीनियर हैं, आपके साथ लोग काम करते हैं, उनके साथ उलझन भरा रिश्ता मत रखिए। यहाँ पर जितना ज़्यादा आप झुक कर रहेंगे, अब एकदम से आपको यहाँ पर टट्टू नहीं बनना, बल्कि अगर कहीं कोई गलती है तो सॉरी कहें। तो कहने का तात्पर्य, आप जितना ज़्यादा उनको अपने पक्ष में करके रहेंगे उतना ही लाभ होगा। अपने स्वभाव में, अपनी वाणी पर थोड़ा कंट्रोल तो रखना होगा। धन की बात करें, धन आएगा। कई बार ना चाहते हुए भी आप थोड़े धन खर्च करेंगे और इस समय घर परिवार में देखिए अपनों का आपको स्वास्थ्य का थोड़ा सा ख्याल रखना होगा और यहाँ पर थोड़ा धन खर्चा होगा। हालांकि इस समय अगर आप विद्यार्थी हैं, चाहते हैं कोई कोर्स ही कर लें बैठे बैठे इस लॉकडाउन में, इस कोरोना वायरस के समय थोड़े खर्च होंगे, पर हाँ ये कोर्स आपको आगे चलकर लाभ देगा।
इस समय पैसों का लेन देन ना करें। किसी को भी ज़रूरत से ज़्यादा सामान उधार देना या धन उधार देना ये आपको परेशानी में डाल सकता है। वैसे भी शनि की ढैया चल रही है, तो जरा सोच समझ कर ही आगे बढ़िए और हो सकता है इसमें वो वापस ही ना करे आपको पैसे, संभल के। अब बात करते हैं आपको आपके जॉब की। तो देखिए, कुल मिलाकर धन के मामलों में आप लकी रहेंगे, लेकिन स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के लिए आपको बहुत समय निकालना होगा। थकान है, खासकर बाएं पैर, हाथ, सर की समस्या, बाएं साइड आपका शरीर का बाएं साइड आपको ध्यान देना है। और अगर वाहन चलाते हैं तो सावधान रहिए और लंबी दूरी की यात्रा थोड़ा कम करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, या फिर ना करें। अगर आप जैसे कि आग है, पानी है, बिजली है, थोड़ा सावधान रहिएगा, थोड़ा सा सावधान, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। अब बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन या लव रिलेशनशिप की। तो आप अगर यहाँ पर हम लव लाइफ की बात करें तो कहीं अलगाव की नौबत ना आ जाए। अगर कहीं कोई गलती है तो आप माफ़ी मांगिए और बातों को और मत बढ़ाइए, उसको ख़त्म कीजिए। लव रिलेशनशिप में अगर शक कीजिएगा, बहस कीजिएगा, तर्क कीजिएगा तो प्यार कहाँ है, फिर तो प्यार खो गया। प्यार का मतलब होता है माफ़ करना। अगर रिश्ते चलाने हैं तो माफ़ करना सीखें। बेवजह की चीज़ों को मत बढ़ाइए, वरना मामला बहुत संवेदनशील हो जाएगा। वैवाहिक जीवन के लिए हालांकि अच्छा है, क्योंकि जीवन साथी आपकी भावनाओं को समझेगा और हर कदम पर आपका साथ निभाएगा। मानसिक रूप से शांति है। इस समय एक सबसे अच्छी खुशखबरी ये होगी कि नवंबर के महीने में संतान प्राप्ति की योग बन रहे हैं। अगर आप चाहत रखते हैं तो इस समय का फायदा उठाना चाहिए। आप जीवन साथी के साथ बेहतर तरीके से रहेंगे। वैसे घर परिवार की बात करते हैं तो घर में कोई सदस्य अगर लंबे समय से बीमार था तो उनके स्वास्थ्य में यहाँ पर सुधार हो रहा है, सकारात्मक माहौल रहेगा घर में। कोई धर्म कार्य में आप शामिल भी हो सकते हैं और इस समय धार्मिक यात्रा वगैरह होते नजर आएंगे। प्रतियोगिता परीक्षा में अगर आपका बच्चे हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं, उनके लिए प्रदर्शन अच्छा है, आपका मान सम्मान आपका बच्चा बढ़ाता नजर आएगा। और अपने घर में जब भी किसी से बात करते हैं तो लोगों के साथ सामंजस्य बिठाइए, उनके बारे में जानने की कोशिश कीजिए, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं। पूरे महीने रोज शाम में ओम शं शनैश्चराय नमः का जप करें और सारे दिन में जब भी आपको मौका मिले ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करें तो राहत मिलेगी। बात करते हैं दिसंबर के महीने की। पहले जानेंगे ग्रहों की चाल क्या कहती है। देखिए, शुरुआत में जो शुक्र देव हैं आपके पंचम भाव में।
रहेंगे और इसके साथ ही केतु, सूर्य और बुध आपके छठे भाव में गोचर करेंगे। शनिदेव और गुरुदेव आपके अष्टम भाव में रहेंगे। मंगल आपके दसम भाव में है। चंद्रमा और राहु आपके बारहवें भाव में रहेंगे। यानी शुरुआत में ही ग्रहों का योग कहता है कि बेवजह खर्च होंगे, बेवजह बदनाम हो जाएंगे आप। अब क्या करें, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ग्रहों की चाल आपके लिए विपरीत समय ला रहे हैं। ऐसे में राहत भी मिलेगी, अब ऐसा नहीं कि सब कुछ गड़बड़ होगा, लेकिन हाँ, किसी भी तरह का लापरवाही आपके लिए भारी पड़ेगा। लापरवाही नहीं करना है और आपके जो बॉस हैं, आपके जो सीनियर हैं, किसी बात को लेकर आपसे ना नाराज हो जाएं, इसका थोड़ा ख्याल रखिएगा। जैसे ही सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे, आपको मेहनत का फल भी मिलेगा और थोड़ा सा मुश्किल भरा भी वक्त रहेगा। वैसे पैसों से जुड़े हुए मामलों में थोड़ी परेशानी बढ़ाएगा ये वक्त। तो नवंबर के महीने में क्या करेंगे? ज़्यादा से ज़्यादा नमः शिवाय का जप कीजिए, सब कुछ महादेव पर छोड़ दीजिए, वो सब अच्छा ही करेंगे। और रोज़ शाम में ओम शं शनैश्चराय नमः का जप करते रहें। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे। धन्यवाद।